मथुरा थाना नौहझील क्षेत्र में गांव रायकरण घड़ी में सोमवार की सुबह 35 वर्षीय विनोद का गोली लगा हुआ संदिग्ध हालत में शव घर के पीछे मिलने से सनसनी फैल गई। सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस घटना की जांच में जुट गई। सोमवार की सुबह खेत पर शौच को जा रहे ग्रामीणों ने विनोद को लहूलुहान देखा तो उसे लेकर अस्पताल पहुंचे, जहां डॉक्टरों ने विनोद को मृत घोषित कर दिया। वहीं परिजनों ने घटना की सूचना पुलिस को दी। सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस घटना की जांच में जुट गई। मृतक विनोद के परिजनों ने बताया कि विनोद घायल अवस्था में घर के पीछे गोली लगा हुआ पड़ा मिला और विनोद के मुंह में कपड़ा लगा हुआ था। जब सुबह शौच के लिए जा रहे ग्रामीणों ने विनोद को देखा तो हमें जानकारी दी, परंतु विनोद को लेकर अस्पताल पहुंचे, जहां डॉक्टरों ने विनोद को मृत घोषित कर दिया। मृतक के परिजन अज्ञात लोगों पर हत्या का आरोप लगा रहे हैं। एसपी देहात ने बताया कि पुलिस को सूचना मिली थी कि 35 वर्षीय विनोद निवासी रायकरण घड़ी को किसी ने गोली मार दी है। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची थी।
आज लगभग नौ बजे सूचना प्राप्त हुई कि थाना नौझील पे एक व्यक्ति विनोद हैं, इनको गोली लगने की सूचना प्राप्त हुई। यह बताया गया कि प्रातः सुबह चार बजे इन्हें गोली लगी है और इनकी मृत्यु कारित हो गई है। इस संबंध में जानकारी कर अग्रिम कार्रवाई की जाए।
पुलिस द्वारा हर एंगल से पूरे मामले की जांच की जा रही है। मृतक की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद जो साक्ष्य सामने आएंगे और जो घटनास्थल भी साक्ष्य एकत्रित किए जा रहे हैं, जो तथ्य निकलकर सामने आएंगे उसके आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। INBCN NEWS के लिए मथुरा से अजय ठाकुर की रिपोर्ट।